दोस्तों, इस वीडियो में हम शेयर करूँगी winter सीज़न में आप अपना प्लांट्स को कैसे सेव कर सकते हैं, स्पेशली जब ये साइक्लोन्स प्लांट लोग winter में मर जाता है तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए पूरा। तो इस समय winter सीज़न जो दिसंबर चल रहा है तो हमारा यहाँ पे बहुत ठंडा है दिसंबर में, है ना, और जनवरी में ना तो उससे ज़्यादा और ठंड होता है। तो ये सब प्लांट्स मर जाता है ठंड के कारण। और जब आप रूम का बाहर में रखता है तो यहाँ पे रात को जो एक frost गिरता है, यहाँ पे लगने से ये सड़ के मर जाता है। तो ऐसा नहीं होने के लिए मैंने इन सबको एक रूम का एनवायरनमेंट में रखा, ताकि यहाँ पे ग्रीन और ये फ्रेश होके बैठ सकूँ। यहाँ पे आप देख सकता है मेरा जितना भी प्लांट्स है जो मर सकता है सबको मैंने रूम का अंदर रखा, ताकि ये पूरा winter सीज़न तक वन एंड हाफ मंथ के लिए ये रूम का अंदर में, इस रूम में ही बैठेगा। तो इस प्लांट्स को रूम का अंदर जब भी आप रखता है तो ये प्लांट्स को सनलाइट का ज़रूरत है, तो आप एक ग्लास विंडो का सामने रखना है जो डायरेक्ट सनलाइट आता है। यहाँ आप देख सकता है ये सब में सनलाइट मिल रहा है, तो सनलाइट नहीं मिलने से भी ये प्लांट मर जाता है। तो इसीलिए ये प्लांट को सनलाइट तो इसके लिए ज़रूरत है, आप इसलिए एक विंडोज़ का सामने रखिए। ये सबको आप winter सीज़न में बचा सकता है ऐसे ही रख के। अगर आपका पास ग्रीन हाउस है तो बहुत अच्छा है, ग्रीन हाउस में रखना है, क्योंकि ग्रीन हाउस में ठंड ज़्यादा नहीं होता है और उसमें एक winter का जो रात रात को जो winter में एक ड्यू एक frost होता है वो प्लांट के ऊपर नहीं गिरने के कारण प्लांट नहीं मरता है। लेकिन जब हम ऐसे खुला जगह में ऐसे रखता है तो रात को ड्यू गिरता है, तो winter सीज़न में जो भी ड्यू गिरता है प्लांट के ऊपर, वो प्लांट इसका जैसे स्पेशली जो साइक्लोन्स का ऊपर में गिरने से प्लांट मर जाता है। तो हम इन सबसे बचाने के लिए हम उसको एक ऐसा एनवायरनमेंट में रखना चाहिए जहाँ पे धूप मिलता हो, लेकिन उस मॉर्निंग ड्यू या रात को जो ड्यू होता है और frost नहीं लगने के लिए हम सेव करना है। तो जो भी प्लांट्स मरता है उस ड्यू के कारण, frost के कारण मरता है, तो हम इसलिए इन सबको रूम का अंदर में सेव करके रखता है। यहाँ आप देख सकता है बहुत ज़्यादा प्लांट है ये रूम का अंदर। इवन यहाँ पे फ्लावर भी खिलता है रूम का अंदर में, क्योंकि इसको सनलाइट मिल रहा है, तो ये सनलाइट मिलने के कारण ये फूल खिलता है आराम से। यहाँ देख सकता है, यहाँ पे भी देख सकता है। तो मैं अपना प्लांट्स को winter सीज़न में ऐसे ही रूम का अंदर में रख के सेव करती है, तो आप भी अपना प्लांट्स को ऐसे रख के हर साल आप मरने से बचा सकता है।
ये देखिए, बहुत ये हमारा जो वेस्ट कप है, जो टूट चुका है तो मैंने उसको यहाँ पे डाला क्योंकि ये भी, ये देखिए, हमारा कोई भी जो घर में टूटा हुआ कप या कोई भी ऐसा सामान होता है, उसको हम वेस्ट नहीं करना है। टूटा हुआ तभी भी हम उसको प्लांट्स के लिए यूज़ कर सकता है। ये देखिए, ये लोग रूम का अंदर ग्रीन और बहुत फ्रेश रहता है। ये जैसे जेड प्लांट लोग, ये सब भी रूम का अंदर में जस्ट उनको सनलाइट मिलना है और ये अच्छे से ग्रो होता है। लेकिन डार्क रूम में नहीं रखना है किसी को भी। डार्क रूम में प्लांट्स बढ़ नहीं सकता क्योंकि इनको डार्क डार्क रूम में जो खाना नहीं मिलता है। इसीलिए हम जहाँ पे जो विंडो से डायरेक्ट लाइट मिलता है, इसे सामने में रखना है। यहाँ आप देख सकता है कि सब सनलाइट डायरेक्ट यहाँ पे पास हो रहा है, सब में मिल रहा है। तो इसमें एक सन गर्म भी होगा, इसका एनवायरनमेंट भी और सनलाइट भी मिल रहा होता तो ये इसमें आराम से ज़िंदा होता है और ये बहुत अच्छे से ग्रो भी होता है। ये रूम का अंदर फूल भी अच्छे से खिलता है, यहाँ देख सकते हैं आप। अगर ये winter सीज़न में रूम का बाहर में रखने से ये प्लांट ये बड्स बनाने के बाद भी ये फूल खिलने से बहुत बीमारी सा फूल खिलता है क्योंकि ठंड के कारण। तो रूम का अंदर में ये बहुत फ्रेशली खिल रहा है, यहाँ आप देख सकते हैं बहुत फ्रेश है फ्लावर भी, यहाँ पे भी आप देख सकता है, यहाँ पे भी। और ये सब भी देख सकता है फ्रेश और ग्रीन है सब। इसको जनवरी फरवरी महीना को रूम का बाहर रखने से ये ग्रीन नहीं रहता है, ब्राउन हो जाता है और ये थोड़ा बीमारी सा हो जाता है ठंड के कारण। लेकिन ये रूम का एनवायरनमेंट में बहुत अच्छे से जी रहे सब। तो दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो मेरे इस चैनल को सपोर्ट कीजिए, आप सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों को भी शेयर करना है ताकि वो लोग भी winter सीज़न में अपना प्लांट्स को मरने से सेव कर सकता है ऐसे रख के। तो आप सभी को नया साल के लिए advance happy new year to everyone और सब लोग बहुत मज़े कीजिए अपने फैमिली, अपने रिलेटिव, अपने दोस्तों के साथ। Till then, take care, bye bye everyone.